अरे आरा डिस्ट्रिक कत तो ठीक था लेकिन हमरे भारतिये फाइन जो है ना उतो ससुरा इंगलेंड जाकर के लोली पॉप पे कमर मटका रहे हैं जी एकदाम एकदाम मतला फोल बिहारी स्टाइल में यहाँ पर गाजे बाजे के साथ जशन मनाया जा रहा है रोड पे वाईसे तो भारत के फैंस हर जगा फेले हुए लेकिन इंगलेंड का तो खासा पुराना रिस्ता है अब 300 साल अंगरेजन ने हम पर राज किया और हमको अप उंगलियों पे नचाया अब बारी है कि हमरे बिहार के गाने पे ज़रा उनकी कमर में मटका आई जाए यह आप देख रहे हैं को रस्ता पर एकदम धिंचक स्टाइल में लॉली पॉप लागे लू बज रहा है वह क्या थिरक थिरक के नाच रहे हैं कौन भारतिये कौन अंगरेज कौन न्यूजिलैंड कौन विस्ट इंडीज क्या फरक पड़ता है गाना ही यह इसा है कि सुरा हर जगा पॉपिलर है अगरेजन के कमरिया लपालॉप कर रहा है यही तो देखिए जादु हमरे बिहार में गानी इतने कमाल के हैं कि देश में छोड़िये बिदेश में भी मने कहराम मचा के रखे हुए हक्का बवाल मचा दियो है मतलब हमरे बिहार के जो पवन सिंजी है ना मतलब कमाल कर दिये छाग है आज आप बहुते खोश होंगे कि आपका इगाया हुआ गाना आए जब लगावे लूटू लिपिस्टिक हिलेला आरा डिस्टिक छोड़ी ये सिस्रा इंग्लांड हिला दिया है कमाल का किया है तो सबसे पहले तो वहिया पवन सिंग जी के लिए जोर दार दालिया हो जाए खेर यहां पेताई गाना ने गरदा उड़ा दिया है और भारत जो है उइंग्लांग में भी सभी टीमों का नाक में दम करके रखा है अरे ससरा एक तो बारिस के वज़े से न्यूजिलैंड बच गया वरना उका सिकार भी हमरे सेर ही कर देते फैर कोई बात नहीं अभी तो और मजा बाखी है अभी तो आगे आगे देखिए वल्ड कप में का होता है बस बारिस रुक जाए थोड़ा मतलब ICC वाले सुन रहे है अईसा है देखिए कि बिहार का गाना तो पहुचा दिये हैं अब बोलो तो मतलब थोड़ा भूसा भूसा ले करके उपर में मचान भी जोड़ देते अगर बारिस नहीं रुक रा तो बता देना हमरा मतलब बिहार में टाइलेंड बहुत है